नमस्कार, वेबदुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की विशेष खबर पर। राजनाथ सिंह ने कहा कि हमें बांटने की कोशिश कर रहा है पाकिस्तान, नहीं सुधरा तो दस टुकड़े होंगे। केंद्रीय गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने जम्मू और कश्मीर के कठुआ में शहीदी दिवस के मौके पर भारत को धार्मिक आधार पर बांटने के लिए पाकिस्तान पर षड्यंत्र रचने का आरोप लगाते हुए कहा कि वो भारत को तोड़ने में सफल नहीं होगा। सभी भारतीय भाई है, चाहे वह हिंदू मां की कोख से पैदा हुए हो या मुस्लिम मां की कोख से। उन्होंने कहा कि भारत के अलावा विश्व में कहीं भी इस्लाम के बहत्तर फिरके शांतिपूर्ण तरीके से साथ नहीं रहते। इतना ही नहीं, राजनाथ ने पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा कि अभी तो पाकिस्तान के दो ही टुकड़े हुए हैं, अगर वो अपनी हरकतों से बाज न आया तो शायद उसके दस टुकड़े हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि भले ही पाकिस्तान ने चार चार बार हिंदुस्तान पर हमला किया हो, लेकिन हर बार भारत के जवानों ने उनके दांत खट्टे कर दिए हैं। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ शांति के साथ रहना चाहते हैं, लेकिन वह भारत के खिलाफ एक छंद युद्ध को प्रायोजित करने में लिप्त है। राजनाथ ने कहा कि पाकिस्तान अब समझ गया है कि वह भारत को सीधे पराजित नहीं कर सकता, इसलिए आतंकवाद के सहारे वह चाहता है कि वह जम्मू और कश्मीर को भारत से अलग कर देगा। राजनाथ सिंह के इस बयान पर कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने पलटवार करते हुए ट्वीट किया, हाँ राजनाथ सिंह जी, पाकिस्तान भारत को धार्मिक आधार पर बांटने की कोशिश कर रहा है, लेकिन यह कभी नहीं देखते कि आप और आपके बॉस भी यही कर रहे हैं। राहुल के इस बयान पर भाजपा के राष्ट्रीय सचिव श्रीकांत शर्मा ने कहा कि यह शर्मनाक बयान है, हम इसकी निंदा करते हैं। यह मानसिक दिवालियापन की पराकाष्ठा है। इस बयान के लिए राहुल गांधी देश की जनता से माफी मांगे। अप्रत्यक्ष रूप से राहुल गांधी का यह बयान पाकिस्तान का ही बचाव करता है। और आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मुंबई में हेलीकॉप्टर गिरा, पायलट समेत दो की मौत। पाकिस्तान के नए सेना प्रमुख ने I S I प्रमुख को हटाया। चक्रवाती तूफान वरदा से आंध्र तमिलनाडु के तटीय इलाकों में हाई अलर्ट। दिल्ली में लॉ फर्म पर छापे में मिली तेरह करोड़ पैंसठ लाख रुपए की नकदी। इस्तांबुल फुटबॉल स्टेडियम में विस्फोट, अड़तीस लोगों की मौत।